प्यारे बच्चों, आज हम मुत्तसिल सुतूनी तरसीम जॉइंट बार ग्राफ बनाना सीखेंगे। आपको एक जदवल नज़र आ रहा है। इस जदवल में जमात पाँचवीं से दसवीं तक लड़के और लड़कियों की तादाद दी हुई है। इस मालूमात से हम मुत्तसिल सुतूनी तरसीम बनाएंगे। मुत्तसिल सुतूनी तरसीम बनाने के लिए मराहिल। पहला मरहला, तरसीम कागज़ पर एक्स महवर, वाई महवर और उनका नुक्ता तकाता दिखाइए। बच्चों, ये तरसीम कागज़ पर एक्स महवर और वाई महवर दिखाया गया है, आप गौर से इसे देखें। दूसरा मरहला, दो मुत्तसिल सुतूनों के दरमियान फासला यकसा रखकर एक्स महवर पर जमात दिखाइए। देखिए, एक्स महवर पर जमात दिखाई गई है, पाँचवीं से दसवीं तक जमात दिखाई गई है और इनके दरमियान फासला भी मसावी है। तीसरा मरहला, वाई महवर पर पैमाना तय कीजिए, जैसे एक इकाई बराबर दस लड़के दस लड़कियां। वाई महवर पर लड़के लड़कियों की तादाद दिखाइए। बच्चों, किसी भी तरसीम में पैमाना बहुत अहमियत का हामिल होता है। लड़कों के सुतून को हम डार्क करके और लड़कियों के सुतून को तिरछी लाइनों से दिखाएंगे। चौथा मरहला, तय करदा पैमाने के लिहाज से हर जमात में लड़के और लड़कियों की तादाद दिखाने वाले सुतूनों की ऊंचाई तय कीजिए और सुतून खींचिए। दो सुतूनों को अलग-अलग दिखाने के लिए मुख्तलिफ़ रंग का इस्तेमाल कीजिए। बच्चों, इस तरसीम में हमने रंगों का इस्तेमाल तो नहीं किया, हाँ मगर लड़कों के सुतून को डार्क करके और लड़कियों के सुतून को तिरछी लाइनों से बताया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मुत्तसिल सुतूनी तरसीम के तमाम मराहिल आप अच्छी तरह समझ चुके होंगे और अब आप आसानी से इस तरह की तरसीम बना सकते हैं।